Welcome to students, unique rankers में आप सभी स्टूडेंट्स का स्वागत है। आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं JEE Main 2024 के बारे में। आप सभी को पता होगा कि इसकी रजिस्ट्रेशन से वो स्टार्ट हो चुकी है, तो कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के ऊपर हम बात करने वाले हैं। साथ में आपको रजिस्ट्रेशन का कुछ प्रोसेस बताने वाला हूं कि आपको रजिस्ट्रेशन करनी कैसे है। चलो शुरू करते हैं हमारे इस वीडियो को बिना किसी देरी के। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाले टाइम के अंदर आपको और भी अपडेट्स है वो मिलती रहे। तो सबसे पहले अगर हम बात करें यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में, जो है कि आपकी तैयारी कैसी है, तो आप सभी को ऑल द बेस्ट है। 2024 का एग्जाम्स आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है और काफ़ी ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जिनके लिए लास्ट अटैम्प्ट होगा, तो उनके लिए बहुत बेस्ट है कि इस बार सबसे ज़्यादा अच्छी तैयारी करके आपको अच्छा स्कोर वो करना है। ठीक है, तो ये रही आपकी एक आपके लिए एक विशेष। अब हम बात करते हैं एग्ज़ाम्स के बारे में। तो सबसे पहले अगर हम बात करें यहाँ पे JEE Main 2024 की रजिस्ट्रेशन है वो यहाँ पे स्टार्ट हो चुकी है। और अगर काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स को इसमें प्रॉब्लम आ रही है साइट को लॉगिन करने में, तो उसके लिए मैं आपको इसका लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से आप डायरेक्ट आके यहाँ पे लॉगिन आउट कर सकते हो। ठीक है, तो आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करनी है, किस तरीके से स्टेप बाय स्टेप मैं आपको अलग से वीडियो बना दूँ, आप मुझे कमेंट करके बता देना। फिलहाल इसके बारे में काफ़ी ज़्यादा इसके बारे में वीडियोस बन चुकी है, लेकिन हम बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट कुछ अलग टॉपिक्स के ऊपर। सबसे पहले अगर हम बात करें इसकी रजिस्ट्रेशन के बारे में कि आपकी रजिस्ट्रेशन कब से कब तक चलने वाली है, तो मैं आपको बता दूं आपकी रजिस्ट्रेशन है वो 1 नवंबर से लेके आपकी 30 नवंबर तक है वो आपकी रजिस्ट्रेशन चलने वाली है। अब कुछ चीज़ें हैं कि यहाँ पे काफ़ी स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो गलतियाँ करते हैं, तो वो गलती नहीं करनी है, तो उसके लिए मैं आपको कुछ चीज़ें बताने वाला हूँ। ठीक है, तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं यहाँ पे हम रजिस्ट्रेशन वाले पेज पे चलते हैं जो इसका हमारा हमने डाउनलोड किया हुआ है। ठीक है, कि किस तरीके से इसके क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको रिक्वायरमेंट पड़ेंगे। ठीक है, उसके लिए सबसे पहले हम इनकी जो मैंने डाउनलोड कर रखी कर रखी है इनकी पीडीएफ, आप भी कर सकते हो, यहाँ पे डायरेक्ट उस पर स्क्रीन पे आ जाता है। ठीक है, ये 1 नवंबर का नोटिस आया हुआ है, आप यहाँ पे साफ साफ देख सकते हो। यहाँ पे इन्होंने कहा है कि 2024 के एग्जाम्स के लिए आप सभी को इनवाइट किया जाता है। ठीक है, और उसके बाद हम बात करें यहाँ पे वही सेम सिस्टम पेपर 1 और पेपर 2, दो पेपर हमारे होने वाले हैं, जिसके अंदर हमारा जनवरी सेशन और अप्रैल सेशन दोनों होंगे। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम बात करें जनवरी सेशन की, तो जनवरी सेशन है वो आपका <clears throat> कब से कब तक चलने वाला है, तो वो आपका एग्ज़ाम्स है वो 24 जनवरी से लेके 1 फरवरी तक आपका एग्ज़ाम्स है वो चलने वाले हैं। <clears throat> और जिनकी रजिस्ट्रेशन के बारे में मैं बता चुका हूँ आपको, 1 नवंबर से लेके 30 नवंबर तक आपकी रजिस्ट्रेशन चलेगी। अब कुछ चीज़ें ध्यान में रखने वाली है यहाँ पे। सबसे पहली बात कि आपकी ऑनलाइन पेमेंट्स है वो जितनी भी पेमेंट्स वगैरह का प्रोसेस है वो भी आपको 30 नवंबर तक कंप्लीट है वो करना होगा।
उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पे एक नवंबर की, <clears throat> एक नवंबर को काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट ऐसे होंगे जिन्होंने रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर ली होंगी, लेकिन काफ़ी ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जो 30 नवंबर तक अपनी रजिस्ट्रेशन कंप्लीट नहीं करते हैं। वो वेट करते हैं कि कुछ चीज़ें अपडेट्स ना हो जाए, कुछ तरीके की कोई चीज़ें इसके अंदर चेंजेस वो ना आ जाए। तो उसके लिए मैं आप सभी को बता दूं कि ऐसी गलती बिल्कुल मत करना। आप अपनी रजिस्ट्रेशन है वो 20 नवंबर तक कंप्लीट कर लीजिए, क्योंकि इसके बाद भी काफ़ी टाइम लग जाता है। काफ़ी लास्ट के जो दिन होते हैं ना उनके अंदर सर्वर बहुत ज़्यादा डाउन चलता है, जिसकी वजह से आप ना तो कभी, या तो ऐसा हो सकता है कि आप डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं कर पाओगे या फिर आपकी जो फीस है वो आप नहीं पे कर पाओगे। तो इस चीज़ का आपको स्पेशली ध्यान रखना है कि आपको ऐसे नहीं कि आपको जल लास्ट के दिनों में ही यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करें। और एक सेकंड बात ये कि आप काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स का ये रहेगा कि सर हमारी कोई मिस्टेक हो गई है तो उसके लिए करेक्शन वगैरह, तो देखिए इसके बारे में अभी तक हम कुछ नहीं कह सकते। बाकी अगर हम बात करें कि आप अपना जब रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल कर रहे हो, एक बार फॉर्म फिल करके छोड़ दीजिए, अपनी फ़ीस है उसे फिल मत कीजिए, मतलब फ़ीस आप पे मत कीजिए, एक बार फ़ीस को एक बार आप पेंडिंग रखिए। उससे पहले आप अपना फॉर्म के अंदर कुछ भी चीज़ें चेंज कर सकते हो। जैसे कि बाई चांस आपको कुछ लगता है कि आपने कुछ गलत एंटर कर दिया या फिर कुछ चीज़ें आपको ऐसी नहीं एंटर करनी चाहिए थी, तो उस चीज़ को आप ठीक है वो कर सकते हो, ठीक है, जब तक आप फीस पे नहीं करते हो। फीस पे करने के बाद आपका रजिस्ट्रेशन नंबर क्रिएट हो जाएगा और वो आपका रजिस्टर्ड है वो हो जाएगा। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो उसके अलावा अगर हम बात करें कुछ इंपॉर्टेंट और भी बातों के ऊपर, जैसे कि यहाँ पे इन्होंने कुछ चीज़ें मेंशन की हुई है इस बार एडमिट कार्ड रिलेटेड कि आपका एडमिट कार्ड है वो तीन दिन पहले आएगा और वो एक्चुअल डेट जो भी मतलब एग्जाम्स की जैसे चौबीस जनवरी इन्होंने डेट दी है तो उससे तीन दिन पहले मतलब इक्कीस तारीख को आपका एडमिट कार्ड वो आपको मिलेगा, ठीक है। इसी तरीके से इसी, इसी तरीके से इन्होंने बाकी चीज़ें में अनाउंसमेंट की हुई है, जैसे रिजल्ट कब तक आएगा। हालांकि NTA कभी भी अपनी डेट्स पे खरा नहीं उतरा है, इनकी डेट्स है वो आगे एक या दो दिन ज़रूर पोस्टपोन होती ही होती है, ठीक है। बाकी इस चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपको अपनी तैयारी कैसी है, आपको अपनी प्रिपरेशन कैसी है, उस चीज़ पे डिपेंड रखता है कि आप क्या स्कोर करोगे, ठीक है। एक या दो दिन से कुछ भी खास फ़र्क नहीं पड़ता। इस बार यहाँ पे कंडक्ट एग्जाम्स किया जाएगा तेरह लैंग्वेज के अंदर, यहाँ पे साफ साफ मेंशन किया गया है। उसके अलावा अगर हम बात करें एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में तो वो भी सेम पैटर्न है, कुछ भी चेंजेस नहीं किए, ठीक है। जैसे कि अगर हम बात करें paper one B B tech वाले में वही मैथ Physics Chemistry, वही बीस बीस नंबर के क्वेश्चन और दस दस नंबर के क्वेश्चन आपके, जैसे बीस क्वेश्चन आपके ऑप्शनल टाइप होंगे, दस क्वेश्चन आपके ऑब्जेक्टिव वो जो आपके थ्योरी टाइप होंगे, ठीक है। तो इस तरीके के आपका सारा पैटर्न वो रहने वाला है। आई होप आप सभी को ये चीज़ें समझ में आई होगी। कुछ और चीज़ें अगर आपको चाहिए, जैसे कि स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस मेरे को बताओ या फिर कुछ और चीज़ें, और नहीं तो मैं आपके लिए कुछ वीडियो ज़रूर लेके आने वाला हूँ जिसके अंदर आपको डॉक्यूमेंट्स के बारे में बताने वाला हूँ। अगर आप सोच रहे हो थोड़े दिन वेट करके मैं अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करूँगा तो आप हमारी वीडियोज़ देख सकते हो। उसके अंदर मैं कंप्लीट आपको डॉक्यूमेंट्स के बारे में बताने वाला हूँ, रिजर्वेशन के बारे में बताने वाला हूँ, 75% क्राइटेरिया की क्या अपडेट्स आई है उसके बारे में बताने वाला हूँ। हालांकि उसके बारे में मैंने पहले भी वीडियोस बनाई हुई है और कुछ और अगर आपको चाहिए इन्फॉर्मेशन तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, हम उसके बारे में ज़रूर बात करेंगे। तो thank you, keep learning and keep watching my channel.